ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोग जैसे ही रूम में आते हैं चारों तरफ छा जाते हैं, जैसे कि उनके अंदर कोई जादू हो। हर व्यक्ति उनके जैसा बनना चाहता है, उनके जैसी अट्रैक्टिव personality डेवलप करना चाहता है। हर व्यक्ति अपनी लाइफ में किसी ना किसी को प्रभावित करना चाहता है, इंप्रेस करना चाहता है। जैसे बॉस अपने एम्प्लॉय को और एम्प्लॉयज़ अपने बॉस को, टीचर अपने स्टूडेंट्स को और स्टूडेंट्स अपने टीचर को, एक लड़का लड़की को और एक लड़की लड़के को। इसी तरह से एक सेल्समैन अपने बायर को प्रभावित करना चाहता है। आज मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे सीक्रेट्स जिनको फॉलो करके आप भी एक अट्रैक्टिव और इंप्रेसिव personality बन सकते हैं। और कई बार ऐसा भी होता है कि आप किसी व्यक्ति को किसी काम के लिए मना करना चाहते हैं पर मना नहीं कर पाते क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि कहीं सामने वाला व्यक्ति बुरा ना मान जाए। तो आज मैं आपको ऐसी टेक्निक बताने वाला हूं कि आप सामने वाले व्यक्ति को मना भी कर दें और वो बुरा भी ना माने। Attractive, impressive and confident personality बनाने के लिए जो सबसे पहला रूल है जिसको आपको फॉलो करना है, try to be a active listener. Active listener का मतलब ये होता है कि जब कोई व्यक्ति आपको अपनी बात बता रहा हो तो आप उसकी बात में इंटरेस्ट लें और ये इंटरेस्ट आप ले रहे हैं इसके बारे में उसको पता चलना चाहिए। जैसे यदि कोई व्यक्ति आपको बात बता रहा है तो आपको कहना है अच्छा, ओह, वेरी गुड, सुपर्ब, क्या बात है, ये तो मैंने पहले कभी नहीं सुना, ये तो आपने बड़ी अच्छी बात बताई। मतलब कुछ ऐसे शब्दों का चयन करना है जिससे उस व्यक्ति को ऐसा लगे कि आप उसकी बात में इंटरेस्ट ले रहे हैं और बड़े मज़े से उसकी बात को सुन रहे हैं। और ध्यान रखिए, जब आप उस व्यक्ति की बात को सुन रहे हों तो आपके चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कान होनी चाहिए, आपका आई कांटेक्ट भी उस व्यक्ति के साथ बना होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप कहीं और देख रहे हैं, मतलब ऐसा ना हो कि उसको ऐसा लगे कि आप उसे इग्नोर कर रहे हैं। जब आप उस व्यक्ति की आंखों में आंखें डालकर प्यारी सी स्माइल के साथ और उसकी हर बात पर एक रिएक्शन देंगे, एक पॉजिटिव रिएक्शन देंगे और एक स्माइल देंगे, तो वो व्यक्ति आपको अपनी बात दिल खोल कर कहेगा और आप उस व्यक्ति के फेवरेट व्यक्ति बन जाएंगे। And the second, play the game of name card. दुनिया का सबसे मीठा शब्द जो है ना, वो आपका नाम है। यदि आप किसी व्यक्ति को उसके नाम से पुकारते हैं और सम्मान के साथ पुकारते हैं तो वो व्यक्ति आपकी बातों में इंटरेस्ट लेना शुरू करता है और आपकी बात को ध्यान से सुनता है, क्योंकि आपने सबसे मीठा शब्द इस्तेमाल किया है और वो मीठा शब्द उस व्यक्ति का नाम है। नाम के साथ सम्मान जरूर जोड़िए। जैसे यदि आप किसी बड़े व्यक्ति से बात कर रहे हैं, रमेश जी, सुरेश जी, मनीष जी, जब आप जी शब्द का इस्तेमाल करते हैं ना, तो सामने वाले व्यक्ति के मन में आपके प्रति एक सम्मान बन जाता है, जिससे वो व्यक्ति आपको दिल से पसंद करने लगता है। And third secret to impress anyone in your life, that is secret strategy. हर व्यक्ति ना रहस्यमयी बात को जानना चाहता है, मतलब कोई भी ऐसी बात जिसमें सामने वाले व्यक्ति को ऐसा लगे कि आपने अपने जीवन से संबंधित एक ऐसा सीक्रेट उनके साथ शेयर किया है जिसको वो किसी और को नहीं बता सकते।
मतलब आपको सामने वाले व्यक्ति पर पूरा विश्वास है। ध्यान रखिए, सीक्रेट स्ट्रेटेजी का मतलब ये नहीं है कि आप किसी दूसरे की बात किसी दूसरे व्यक्ति को बताएं। मतलब एक व्यक्ति का रहस्य या राज की बात आप किसी दूसरे व्यक्ति को बताएं, इसे सीक्रेट स्ट्रेटेजी नहीं चुगली कहते हैं। जब आप अपनी लाइफ के बारे में कुछ सीक्रेट बात किसी सामने वाले व्यक्ति के साथ शेयर करते हैं तो वहां पर उस व्यक्ति का विश्वास आप जीत लेते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उसके मन में एक बात आ जाती है कि सामने वाला व्यक्ति मुझ पर विश्वास करता है, और ठीक उसी तरह से वो भी आप पर विश्वास करके बहुत सारी बातें आपके साथ शेयर करता है। और हाँ, अगर इस सीक्रेट स्ट्रेटेजी में आप कुछ शब्दों का इस्तेमाल और करें तो ये बात और ज़्यादा प्रभावशाली बन जाती है। जैसे बात करते समय किसी बात को उसके करीब आके धीरे से उसके कान में बोलें, या उसको ये ज़रूर बताएं कि ये बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ना, ये किसी के साथ शेयर मत करना, ये बहुत कॉन्फिडेंशियल बात है। जब आप इन शब्दों का उच्चारण करते हैं, इन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, तो सामने वाला व्यक्ति आपकी बात को बहुत ध्यान से सुनता है, जिससे आपका कनेक्शन, आपका रिलेशन और ज़्यादा मजबूती से बिल्ट होता है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि सीक्रेट स्ट्रेटेजी का मतलब यह नहीं कि आप अपनी कोई कमज़ोरी सामने वाले व्यक्ति को बता रहे हैं जिससे वो आपको कंट्रोल कर सके या आपको दबा सके। सीक्रेट स्ट्रेटेजी का मतलब है ऐसी सामान्य बात जो आप उसको ट्रांसफ़र करें तो उसको बहुत खुशी महसूस हो कि आपने उसको अपना करीबी माना है, और वो भी विश्वास के साथ एक ऐसी डोर में बंध जाएगा जहां पर आपका रिलेशन और मजबूत होगा। सेल्स में भी लोग इस स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल करते हैं। वो अपने बायर को कई बार कुछ बातें ऐसे धीरे से बताते हैं जैसे कि उसके बारे में किसी और को पता ना लगे। समटाइम ये देखा गया है कि सेलर स्पेशल डिस्काउंट का अनाउंसमेंट बड़े धीरे से कंज्यूमर के साथ करता है, जिससे उस ग्राहक को ये लगता है कि ये स्पेशल डिस्काउंट तो सिर्फ मेरे लिए है, और वहां पर उनका बॉन्डिंग एंड रिलेशन और मजबूत होता है। कई बार आपसे कुछ लोग ऐसे विषय पर बात करते हैं जिसमें आपका कोई इंटरेस्ट नहीं होता, मतलब वो आपको अपनी बात ठीक तरीके से समझा नहीं पाते क्योंकि आप उनकी बातों में इंटरेस्ट नहीं लेते। ठीक उस तरह से आप जब किसी व्यक्ति से कम्युनिकेशन करें तो आपकी बातों में वो बातें होनी चाहिए जो सामने वाले व्यक्ति को पसंद हों। मतलब आपको रूट ऑफ इंटरेस्ट पता करना बहुत ज़रूरी है कि सामने वाले व्यक्ति को किस तरह की बातों में इंटरेस्ट है, और जब आप उस तरह की बातों को उसके सामने रखेंगे और उसके विचार जानेंगे, अपने विचार शेयर करेंगे, तो वो आपकी बात को बहुत ध्यान से सुनेगा, जिससे आप उस व्यक्ति के फेवरेट व्यक्ति बन जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि किसी भी व्यक्ति के इंटरेस्ट को जानने के बाद आपको एक ही बात को बार-बार रिपीट नहीं करना। मतलब आपके पास थोड़ी नॉलेज वास्ट लेवल पर होनी चाहिए। आपके पास इतने टॉपिक्स होने चाहिए उसके इंटरेस्ट के हिसाब से जिससे आप उसको आसानी से प्रभावित कर सकें। जैसे बहुत सारे लोग क्रिकेट के बारे में इंटरेस्ट रखते हैं तो क्रिकेट से संबंधित बहुत सारी नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। आप अच्छी मैगजीन्स पढ़ें, आप अच्छी वीडियोस देखें, आप क्रिकेट की जानकारी लें, आप समाचार देखें। बहुत सारे ऐसे रिसोर्सेज हैं जहां से आप अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं और हर व्यक्ति के इंटरेस्ट के हिसाब से बहुत अच्छे टॉपिक्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। And the next that is magnet of friend. अपनी छवि में ना इतना चुंबकीय प्रभाव पैदा करें कि लोग आपकी तरफ खींचे चले आएं। और वो कैसे होगा? जब आप सामने वाले व्यक्ति के इंटरेस्ट के बारे में जानेंगे तो उस इंटरेस्ट से संबंधित एक्टिविटी में भी आप अपने आप को इन्वॉल्व करेंगे। जैसे मैंने एग्जाम्पल ग्रुप में बताया कि कुछ लोगों को क्रिकेट पसंद है तो आप क्रिकेट से संबंधित नॉलेज को गेन करें और उनसे उसी टॉपिक पर बात करें। अगर आपके फ्रेंड्स को डांस पसंद है, सिंगिंग पसंद है, पार्टीज पसंद है, घूमना पसंद है, तो आप भी जब उसी तरह की एक्टिविटी करेंगे तो आपकी छवि प्रभावशाली बन जाएगी। एक चुंबकीय प्रभाव आपकी छवि में होगा जिसकी वजह से वो आपके बिना रह नहीं पाएंगे। कई बार आपने देखा होगा कि कुछ लोगों की पर्सनैलिटी इतनी चुंबकीय होती है कि उनके आने पर ही महफिल में जान आती है, मतलब लोग उनके आने का बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। और जब आप ये चुंबकीय गुण अपने अंदर डेवलप कर लेंगे तो आप लोगों के दिलों पर राज करेंगे। और अब बात करते हैं इस बारे में कि जब हम कई बार किसी व्यक्ति को किसी काम या बात के लिए मना करना चाहते हैं, लेकिन हम मना केवल इसलिए नहीं कर पाते कि सामने वाले व्यक्ति को वो बात बुरी ना लग जाए। जब भी आप किसी व्यक्ति की किसी बात से सहमत ना हो या वो काम करने के लिए तैयार ना हो और आप उसे मना करना चाहें तो सबसे पहले उसकी बात को ध्यान से सुनें और सुनने के बाद उसे ऐसा महसूस कराएं कि जैसे उसने बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी आपके सामने रखी है, बहुत अच्छी बात आपके लिए कही है, पर किसी कारणवश आप कहीं और व्यस्त हैं जिसकी वजह से आप उस गोल्डन अपॉर्चुनिटी को मिस कर रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आप communication skills, प्रेजेंटेशन स्किल्स या पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स के ऊपर मुझसे वीडियोस चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और आप लोगों के लिए google play store पर मेरी app Dr. Amit Maheshwari available है, जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और बहुत सारी बिजनेस की स्किल्स को आप सीख सकते हैं। जैसे अपने बिजनेस को डेवलप करने के लिए किस तरह से डिजिटल मार्केटिंग का इस्तेमाल किया जाए, मतलब बिजनेस डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड बहुत सारे videos, how to become a successful investor, how to start franchisee business, how to start import and export, इससे रिलेटेड बहुत सारे एक्सक्लूसिव वीडियोस आपको Dr. Amit Maheshwari app पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।